इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम जानने वाले हैं ऑप्शन बाइंग की एंट्री टेक्निक्स को। यस, ये वो डिफरेंट डिफरेंट एंट्री टेक्निक्स है जो मैं अपने ट्रेडिंग में भी यूज करता हूँ। तो आपने देखा होगा कि मैं ऑप्शन बाइंग के लाइव ट्रेडिंग के वीडियोस आपके साथ में शेयर करता हूँ, उसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट वेज से ऑप्शंस में एंट्री करता हूँ। तो ये क्या टाइप की एंट्रीज रहती है और इसको हम प्रैक्टिकल मार्केट में कैसे यूज कर सकते हैं, इसका अच्छा एक्सप्लेनेशन इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको मिलेगा। Definitely as a option buyer ये पर्टिकुलर वीडियो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल होने वाला है। एट द सेम टाइम मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ एक ऐसा हैक जिसको आप एक्चुअली यूज कर सकते हो इन पर्टिकुलर टेक्निक्स को समझने में, और आपको भी पता चल जाएगा कितनी ज्यादा इंप्रूवमेंट आपके ऑप्शन बाइंग में इससे आने वाली है। So without wasting any time let's get started.
So traders, आपने एक चीज़ देखी होगी कि मैं जब भी एंट्री लेता हूँ, कभी-कभी मैं बोलता हूँ कि अगर मार्केट रिट्रेस करके नीचे आ जाता है, कोई एक पर्टिकुलर ऑप्शन अपनी प्रीमियम डाउन करके नीचे आ जाता है, तो मैं वहाँ पे कुछ क्वांटिटी और ऐड करूँगा। <clears throat> और कभी-कभी मैं क्लियर बोल देता हूँ कि अगर मार्केट नीचे आता है तो यहाँ पे मैं फ्रेश क्वांटिटी और ऐड नहीं करूँगा। इवन समटाइम आप ये भी देखते हो कि मैं ये बात करता हूँ, अगर मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर आ जाता है तो मैं कुछ क्वांटिटी और ऐड करने की अटेम्प्ट करूँगा। तो बेसिकली एंट्रीज जो होती है ना, वहाँ पे एक डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज होती है। तो ये पहले कैटेगरीज क्या होती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद में उसके साथ में रिस्क कैसे मैनेज की जाती है उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, अगर मैं बात कर रहा हूँ एंट्रीज की, तो एंट्रीज तीन टाइप की होती है। एक होता है आपका ऑन स्पॉट एंट्री, ठीक है, जहाँ पे आपको लगता है कि भाई मेरे लिए ये बेस्ट एंट्री है, मैं यहीं पर एंट्री करके काम स्टार्ट कर दूंगा। दूसरा होता है ठीक है कि भाई ब्रेकआउट हो गया, अब रिटेस्ट करने दो, इसके बाद मैं कुछ एंट्री लेता हूँ। और एक होता है ठीक है, तो ये वो तीन चीज़ें हैं जहाँ पे अगर मार्केट मुझे दिखता है कि एक पर्टिकुलर स्पॉट पे आ गया, स्पॉट बहुत बढ़िया है, मैं एंटर कर जाऊंगा। एक बार ब्रेकआउट हो जाता है, उसके बाद में रीटेस्टिंग में ब्रेकआउट के साथ आप कुछ क्वांटिटी अंदर लेके आते हो और रीटेस्टिंग में आप कुछ क्वांटिटी और ऐड कर देते हो। और तीसरा होता है जब आपको लगता है कि चलो यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट आ गया, मैंने एंट्री ले ली, अब अगर एक पर्टिकुलर जोन के ऊपर मार्केट आ जाता है, अब इसके लिए आसमान खुला है, हम बोलते हैं ना कि और यहाँ से आगे प्राइस भाग सकती है, तब जाके हम कुछ क्वांटिटी और ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये तीन अलग-अलग वे होते हैं, ठीक है। तो एक तो हो गया आपका ऑन स्पॉट एंट्री, दूसरा जो होता है ब्रेकआउट और रिटेस्ट, यहाँ पे हम करते हैं डाउन पिरामिडिंग, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर जोन को अगर मार्केट इस तरीके से आपको लगता है कि भाई एक ब्रेकआउट हो रहा है, ब्रेकआउट के बाद एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी, मैं यहाँ पे कुछ क्वांटिटी ऐड करता हूँ, तो एक सेट ऑफ लॉट्स आप यहाँ पे ऐड कर देते हो। समझो आप, अ, रेगुलरली दो लॉट ऑप्शन से बाइंग करते हो तो एक लॉट आप वहाँ पे ऐड कर देते हो और ये आपका समझिएगा एसएल है। और मार्केट जब नीचे आ रहा होता है तो एसएल से पहले आप कुछ क्वांटिटी और ऐड करना चाहते हो, तो ये आपका दूसरा लॉट जो है इस पर्टिकुलर जोन में ऐड हो जाता है जिसके नीचे आपका एसएल है। अगर मार्केट एसएल के पास आ जाता है तो आप दोनों ही लॉट वहाँ पे एग्जिट कर जाते हो, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर वन और टू ऐसी एंट्रीज है, यानी एक बेसिक एंट्री आपकी पहली हो गई और दूसरी एंट्री आपकी रिटेस्टिंग में हो रही है, उसको हम बोलते हैं डाउन पिरामिडिंग, ठीक है। तो ये हो गया आपका डाउन पिरामिडिंग। और एक टाइम ऐसा आता है जहां पे हम ये देखते हैं कि भाई मार्केट एक पर्टिकुलर जोन को ब्रेक करके ऊपर आ चुका है, आप वहां पे एंटर कर जाते हो, ये आपकी पहली एंट्री हो गई। और एक पर्टिकुलर लेवल आपने देखा होगा कि पीछे में समझिएगा हायर टाइम फ्रेम पे और एक रेजिस्टेंस खड़ा है और आपको पता है कि अभी के लिए तो एंट्री अच्छी हो गई क्योंकि मेरा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत बड़ा है, तो मेरे बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के सामने मैंने कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड कर दी है। और अगर मार्केट उस पर्टिकुलर प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर आके सस्टेन करेगा, यानी एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस और ब्रेक हो जाएगा, वहाँ पे मैं कुछ क्वांटिटी और ऐड कर दूंगा। यानी अब आप क्या कर रहे हो, अब आप कर रहे हो अप पिरामिडिंग, ठीक है। तो जैसे ही प्राइस हायर हाई लगा रही है, आपको लग रहा है कि पायर अभी प्राइस में और स्ट्रेंथ आ रही है, तो आप उस स्ट्रेंथ का फायदा लेना चाहते हो, तब आप करते हो अप पिरामिडिंग, ठीक है। तो बेसिकली जनरल एंट्रीज जो नॉर्मल हर एक ट्रेडर करता है कि भाई मुझे दिख रहा है कि एक अच्छा खासा है कि यहाँ पे सेटअप बन गया मेरा, मैं एंट्री कर लेता हूँ। और जितना उसका रिस्क है उसके सामने जितने लॉट्स के साथ में वो रेगुलरली काम करता है, जितने क्वांटिटी के साथ वो काम करता है, वहाँ पे वो एंट्री कर लेते हैं। दूसरा होता है जैसे मैंने आपको बताया ब्रेकआउट आया, उसके बाद में एसएल अभी तक लगा नहीं है लेकिन प्राइस थोड़ी रिट्रेस करके गई है और आपको लगता है अभी भी प्राइस नीचे आ चुकी है तो मेरे लिए और अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पे मैं कुछ क्वांटिटी और ऐड करूँ, वहाँ पे होती है डाउन पिरामिडिंग। सिमिलर वे में एक अच्छा ब्रेकआउट हो जाए उसके बाद आपकी होती है अप पिरामिडिंग। तो ये बेसिक तीन तरीके होते हैं एंट्री टेक्निक्स के, ठीक है। तो इसके सामने मैं आपको थोड़ा प्राइस एक्शन दिखाता हूँ और मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ कि अप पिरामिडिंग, डाउन पिरामिडिंग और रेगुलर क्वांटिटी जो फीड होती है उसके सामने रिस्क कैसे मैनेज की जाती है। अब देखो गाइस, एवरी सिंगल डे आपके पास में एक क्लैरिटी होनी चाहिए कि मैं अपने टोटल कैपिटल का एक सर्टन पार्ट रिस्क कर रहा हूँ, ठीक है। As a option buyer generally बहुत सारे ट्रेडर्स आते हैं जिनकी इनिशियल कैपिटल ही कम रहती है, तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो लॉट से ही काम कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे टाइम पे हम एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि आप बैंक निफ्टी के ट्रेडर हो और बैंक निफ्टी में आपने एक अच्छा खासा बाइंग अपॉर्चुनिटी देख ली, ठीक है, जहाँ पे आपको पता चला कि जिस पर्टिकुलर स्ट्राइक के साथ मैं एंटर कर रहा हूँ, समझो फॉर एग्जांपल उस स्ट्राइक की प्राइस जो है ये अराउंड चल रही है समझो थ्री हंड्रेड रुपी, ठीक है। और प्राइस के हिसाब से आप देख रहे हो कि जैसे आप स्पॉट देखते हो, फ्यूचर देखते हो, उसके सामने आपको दिखता है कि प्राइस ने जहाँ ब्रेकआउट दे दिया है एक लेवल के नीचे आपके लिए एसएल है, ठीक है। तो आपको अगर अंदाजन लगता है कि तीन सौ रुपये की जो मेरी एंट्री है अगर मार्केट नीचे आ जाता है, ठीक है, तो ऑप्शन में भी उस एंट्री के बाद में ही एक स्विंग लगा होगा, ठीक है। तो ये प्राइस का स्विंग है या आपके ऑप्शन का स्विंग है। अब इस डिस्टेंस को आप कैलकुलेट करते हो तो आपको पता चलेगा ये तीन सौ रुपये से लेके समझो लगभग लगभग ये थर्टी रुपी का जोन है, तो आप दो सौ सत्तर रुपये पे आपकी एसएल प्लेस कर देते हो, ठीक है। तो एवरी सिंगल डे आपको ये पता होना ज़रूरी है कि मैं आज के दिन मेरे कैपिटल का कितना रिस्क लेने वाला हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी आज की ट्रेड की रिस्क एपेटाइट थाउजेंड रुपी है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि अच्छा यहाँ पे मेरी थर्टी रुपी की एसएल है, ठीक है, तीन सौ रुपये की जो ये प्रीमियम है ये टू सेवेंटी हो जाती है, यानी तीस रुपये नीचे आ जाती है, मैं एग्जिट कर दूंगा। तो बेसिकली ये थर्टी रुपीज़ इंटू जो लॉट साइज है, ठीक है, ये आपकी हो गई रिस्क। तो आपको पता चल जाएगा कि लगभग चार सौ पचास रुपये के रिस्क के साथ में आप एक लॉट के साथ ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, फिर से समझो, अगर मुझे थाउजेंड रुपये का लॉस हो जाता है तो मैं अपनी सारी पोजीशंस आज के दिन के लिए क्लोज कर दूंगा, डन फॉर द डे. अब इस पर्टिकुलर ट्रेड में आपका फोर फिफ्टी का रिस्क है, ठीक है ना, और उसके सामने आप minimum one is to two kind of risk reward ratio के लिए जाओगे। आगे जाके मैं आपको ये भी बता दूंगा कि मैं जब ट्रेड करता हूँ, आपने देखा होगा मैं पार्ट क्वांटिटी बुक करता हूँ, ट्रेलिंग करता हूँ, ठीक है। तो in general one is to one आने के बाद में भी मेरी ट्रेलिंग स्टार्ट हो जाती है। लेकिन अभी के पॉइंट के लिए हम समझते हैं कि मैंने एंट्री कर ली और मुझे चार सौ पचास रुपये के सामने समझो तकरीबन हज़ार रुपये का टारगेट, यानी वन इज टू टू से थोड़ा ज़्यादा का मैं एम करके चल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे टाइम पे अगर मुझे लगता है कि आज के दिन में मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही ट्रेड लेने वाला हूँ, फिर से समझो आज के दिन में मैं ज़्यादा ट्रेड्स नहीं लेने वाला हूँ, मैं एक ही ट्रेड लेने वाला हूँ, तब आप क्या कर सकते हो, तब आप एक काम कर सकते हो कि आपकी फोर फिफ्टी रुपी की एक एंट्री रिस्क के साथ में एक एंट्री यहाँ पे हो गई, और जैसे ही मार्केट अगर आपको लगता है कि यहाँ पे रिट्रेस करके उस लेवल तक टेस्टिंग कर सकता है, वहाँ पे आप आपकी दूसरे लॉट की एडिशन कर सकते हो। यानी बेसिकली आपका आज के दिन का जो रिस्क रहेगा ना, वो तकरीबन 700 से 800 रुपये का ही रहेगा, थाउजेंड रुपये को क्रॉस करके नहीं जाएगा। बट इसके अलावा भी एक चीज़ ऐसी होती है, जब हम देखते हैं कि मेरी एंट्री जहाँ पे हो रही है ना, मैं देख रहा हूँ एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आया, एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आया और उसके नीचे एक एसएल का जोन है, जो कि एट मोमेंट मेरी एंट्री जहाँ पे हो रही है और एसएल का जोन जो है इसमें बहुत वाइड डिफरेंस है। समझो पहले का फॉर एग्जांपल तीन सौ रुपये के स्ट्राइक का एसएल तीस रुपये का था, लेकिन अब इस पर्टिकुलर जोन में आपका एसएल सत्तर रुपये का हो गया। अब आपको आपके प्राइस एक्शन के हिसाब से, सेटअप के हिसाब से ये तो लग रहा है कि भाई एंट्री तो वैलिड है, लेकिन एसएल बहुत बड़ा है। फिर से मैं आपको बताता हूँ, एंट्री वैलिड है लेकिन एसएल बहुत बड़ा है, तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि यहाँ से मेरा एसएल आते आते सत्तर पॉइंट का एक बड़ा एसएल है। आपको एंट्री तो लेनी है, तो आपको यहाँ रिस्क समझनी है कि आपकी एट मोमेंट रिस्क कितनी हो रही है, ठीक है। तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि आपकी यहाँ पे रिस्क थोड़ी बढ़ गई है। तो जनरली आपकी रिस्क थाउजेंड रुपये की थी, उससे थोड़ी ज़्यादा हो गई है। तो यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि अराउंड वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो, आप एक बार मैथ्स कर लो, मुझे लग रहा है कि थाउजेंड रुपये के तकरीबन रिस्क जा रही है जो मेरी डेली रिस्क लिमिट है। तो यहाँ पे अगर मार्केट आपके एंट्री के बाद, क्योंकि हमें नहीं पता है कि यहाँ से आगे मार्केट कहाँ जाएगा, अगर रिटेस्टिंग के लिए आती है तो भी आप और क्वांटिटी ऐड नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे मार्केट शायद घूम के एक अच्छा खासा मूव करके जाए, बट आपको ये तो पता है ना कि आपके रिस्क आज के दिन की थाउजेंड रुपी की ही है और यहाँ पे ऑलरेडी वो कंज्यूम हो चुकी है। तो यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ एक ही लॉट के साथ काम कर सकते हो, ठीक है। जो एक नंबर वन सेटअप हमने बताया था कि ऑन द स्पॉट एंट्री, तो ऑन द स्पॉट एंट्री इस तरीके से होती है कि मेरी रिस्क बड़ी है, यहाँ पे मैं ऊपर या नीचे क्वांटिटी और ऐड नहीं कर सकता, उससे मेरी रिस्क जो डेली रिस्क लिमिट है वो एग्जॉस्ट हो जाएगी, उससे ज़्यादा का रिस्क मैं ले रहा हूँ, तो ये मेरे प्लान के अकॉर्डिंग नहीं जा रहा है। तो यहाँ पे ऑन द स्पॉट एंट्री हो गई। और अब जो कि आपका एंट्री एग्रेशन में था और आपको लगता है कि सत्तर रुपये का मेरा मिनिमम रिस्क है, तो इसके सामने आप वन फोर्टी, वन फिफ्टी रुपये का टारगेट लेके चल रहे हो, फिर उसके साथ आप ट्रेलिंग कर सकते हो, पार्ट बुकिंग कर सकते हो। इस तरीके से आप एंट्री डिफाइन कर लेते हो। तो हमने एक समझा कि डाउन पिरामिडिंग कब की जाती है, जब तक आपकी रिस्क डिफाइन है आप डाउन पिरामिडिंग कर सकते हो, और जब आपका रिस्क बड़ा हो जाता है वहाँ पे आप डाउन या अप पिरामिडिंग नहीं कर सकते हो, आपको सिर्फ और सिर्फ ऑन द स्पॉट एंट्री लेनी होती है। थर्ड पार्ट जो आता है यहाँ पे, हम देखते हैं कि भाई अभी के लिए मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। जनरली अगर आप ऑप्शन बायर और आपके पास कोई भी स्ट्रैटेजी है, ठीक है, तो आपको देखते हो कि ये स्ट्रैटेजी में मेरे दो तीन चेक पॉइंट है। मैं देखता हूँ कि एक अच्छा ब्रेकआउट आया होगा, हायर टाइम फ्रेम पे सपोर्ट है, लोअर टाइम फ्रेम पे सपोर्ट है। अगर आप इंडिकेटर्स यूज़ करते हो तो इंडिकेटर्स ने भी क्रॉस ओवर कर दिया, या जो भी आपकी स्ट्रैटेजी है उसमें अगर आप चार से पाँच पॉइंट देखते हो, फॉर एग्जांपल अगर आप आपके स्ट्रैटेजी में पाँच पॉइंट्स देखते हो जो आपकी चेकलिस्ट है, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, इस तरीके से आप कुछ पॉइंट्स देखते हो, ठीक है। तो आपको दिख रहा है कि मेरे पाँच में से तीन ही पॉइंट यहाँ पे वैलिड हो रहे हैं, दो पॉइंट वैलिड नहीं हो रहे, ठीक है। फिर से समझो, तीन पॉइंट वैलिड हो रहे हैं, दो पॉइंट वैलिड नहीं हो रहे, लेकिन जब कभी ये तीन पॉइंट मीट हो जाते हैं तभी भी जनरली मुझे एक अच्छा ट्रेड मिलता है। एक होता है A plus setup. A plus setup क्या है? ए प्लस सेटअप है कि मेरे पांचों के पांचों कंडीशंस यहाँ पे मीट हो गई, मेरा ए प्लस सेटअप है। जहां पे पांच में से तीन इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज मीट हो जाते हैं, ये मैं समझता हूँ चलो ठीक है, ये मेरा ए सेटअप है, और इसके नीचे बी सेटअप है जिसको हम देखेंगे ही नहीं, ठीक है। तो अब मेरा ए सेटअप फॉर्म हो गया है, और ये जो बाकी की बची जो कंफर्मेशंस है ना, ये मुझे प्राइस और स्ट्रेंथ दिखाती है तो दिखने वाली है। फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, आप समझो इसको आराम से। कभी-कभी हमको लगता है कि रिस्क बड़ी है, जैसे मैंने पहले बताया सत्तर रुपये की रिस्क है मेरी, बट बहुत बढ़िया सेटअप है मेरा, ए प्लस सेटअप आ गया। अब मैं सोच रहा हूँ कि एक ही लॉट के साथ में मैं एंट्री कर रहा हूँ क्योंकि रिस्क बड़ी है, लेकिन मैं एंट्री तो करूँगा क्योंकि अब मेरे पांचों क्राइटेरिया फिल हो गए हैं। वो आपका ए प्लस सेटअप है, आपने वहीं पर एंट्री कर ली, ठीक है। दूसरा एक पर्टिकुलर जोन होता है जहाँ पे आपका ए प्लस सेटअप आ गया लेकिन रिस्क बहुत कम है, यानी बहुत बढ़िया एंट्री हो गई ना ये तो, कि आपके सारे क्राइटेरिया भी मैच हो गए और एंट्री के टाइम पे आपके रिस्क भी कम है। तब जाके आप जब मार्केट थोड़ा रिट्रेस करता है तब और एक क्वांटिटी ऐड करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब कभी आपका ए प्लस सेटअप नहीं आता है, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज ही मीट हो रहे हैं, सारे नहीं हो रहे, तब जाके आप आपके जोन के ऊपर जैसी प्राइस दिखती है आप वहाँ पे एक क्वांटिटी ऐड कर लो, ठीक है। यहाँ पे समझो आपका रिस्क फॉर एग्जांपल फिर से तीस रुपये का है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कुछ क्वांटिटी ऐड कर रहा हूँ, यानी मेरा समझो दो में से एक लॉट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, और द मोमेंट एक पर्टिकुलर जोन मार्केट तोड़ के जाता है तो यहाँ पे आपके शायद सारे इंडिकेटर इनलाइन हो जाएंगे, आपका शायद जो बाकी बचा हुआ जो मार्केट में आप प्राइस के हिसाब से स्ट्रेंथ देख रहे हो वो दिख रहा है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्रॉस हो गया, तब जाके आपको लगता है अब यहाँ से तो प्राइस भागने ही वाली है, एक अच्छा खासा ओपन जोन प्राइस के लिए अब जाने के लिए, तब जाके आप आपकी दूसरी क्वांटिटी ऐड कर देते हो। अब देखो इसमें आपका नेट एवरेज जो है ये ऊपर आ जाएगा। नेट एवरेज समझो अब मेरा हो गया फोर्टी फाइव रुपी का, और अब फोर्टी फाइव रुपी इंटू आपकी क्वांटिटी बढ़ गई, ठीक है, अब आपकी क्वांटिटी हो गई तीस, ठीक है। तो ये जो आपका रिस्क होने वाला है ना फोर्टी फाइव इंटू थर्टी वाला, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि भाई बारह सौ तेरह सौ रुपये का अब रिस्क आ रहा है। तो बारह सौ तेरह सौ रुपये अगर आपको वॉलेट दिख रहे हैं और आपका ए प्लस सेटअप फॉर्म हो गया, तब जाके आप दूसरा लॉट जो है ये ऊपर ऐड कर देते हो। क्या बोलेंगे हम इसको? इसको हम बोलेंगे अप पिरामिडिंग, ठीक है। तो generally down pyramiding, up pyramiding और ऑन द स्पॉट एंट्री, ये तीन क्राइटेरियाज होते हैं जिसके थ्रू आप ऑप्शंस में, ऑप्शन बाइंग में एंट्री कर सकते हो। ऑप्शन सेलिंग और मल्टीलेग स्ट्रैटेजी में भी इस तरीके से आप एग्जीक्यूशन देख सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है अंडरलाइन रिस्क, कि आज के दिन मेरा एक एक्स अमाउंट का रिस्क है, मैं चाहे ऑन द स्पॉट एंट्री लूँ, अप या डाउन पिरामिडिंग करूँ, लेकिन वो रिस्क एग्जॉस्ट हो रहा है, यानी उससे ज़्यादा का रिस्क आ रहा है मुझे, तो मैं और क्वांटिटी ऐड नहीं करूँगा, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ना, ये प्रैक्टिस का पार्ट है कि भाई आज मैं अप पिरामिडिंग कर लेता तो मुझे क्या मिल जाता, डाउन पिरामिडिंग कर लेता तो मैं क्या कर सकता था, ठीक है। तो एक ट्रेडर को ये क्वेश्चंस हमेशा आते रहेंगे। अब मैंने जो बताया था पहले कि एक हैक है, जो हैक आप यूज़ करोगे तो आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा कि आप ऑप्शंस में कितने इफेक्टिवली ट्रेड कर पाते हैं। यस, ये हैक और कुछ नहीं है, आपको एक्चुअल में आपको ऑप्शन के चार्ट पे रिप्ले लगा के देखना है कि क्या मैं उस टाइम पे ऑन द स्पॉट एंट्री कर लेता तो मेरा पी एन एल कैसे रहता, सामने रिस्क कितनी रहती, अप पिरामिडिंग और डाउन पिरामिडिंग करता तो क्या मार्केट रिट्रेस्ट हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है तो एक क्वांटिटी के साथ में कितना मैं ट्रेड कर लेता। तो ये होता है एक्चुअल रिप्ले। तो आपकी जो भी स्ट्रैटेजी है उसके सामने इसको आप यूज़ कर सकते हो। तो चलो आते हैं उसको प्रैक्टिकली समझने में। मैं क्या कर सकता हूँ, फॉर एग्जांपल ये है बैंक निफ्टी का चार्ट, और अगर आपको पता है तो कल अराउंड टेन ए एम मुझे एक एंट्री मिली थी। अगर आपने अभी तक वो पर्टिकुलर वीडियो देखा नहीं है, ठीक है, जो मेरे फ्राइडे के लाइव मार्केट ट्रेडिंग का वीडियो था, तो आप उसको ज़रूर देख लो। मैंने एक की लेवल ब्रेक होने के बाद में, की लेवल ब्रेक होने के बाद में उसी पर्टिकुलर जोन में रीटेस्टिंग कंफर्मेशन के साथ में एंट्री ले लेते हो। तो बाय द वे मैंने यहाँ पे जो एंट्री की थी उसके सामने मेरा एसएल बहुत छोटा था, तो क्या पर्टिकुलर चीज़ मैं वहाँ पे कर सकता हूँ जहाँ पे मैं रिप्ले करके अपने ट्रेड को समझ सकता हूँ। चलिए यहाँ देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अराउंड तीन सौ रुपये की स्ट्राइक को यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा था। मैं एक मिनट के चार्ट पे वहाँ पे ट्रेड कर रहा था और आपने देखा होगा लाइव मार्केट में भी कि एग्जैक्टली ये वो पर्टिकुलर जोन था जहाँ पे मुझे मेरी अपॉर्चुनिटी दिख रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे रिस्क को मैंने डिफाइन करके रखा हुआ है, ठीक है। मेरी एंट्री जहाँ पे हो रही है, ये मेरा एंट्री जोन था, ठीक है। तो जहाँ मेरी एंट्री हो रही है, मेरी एंट्री आपको पता है, मेरा एसएल आपको पता है। अब आपको यहाँ पे ये चेक करना है कि फॉर एग्जांपल मेरी रिस्क यहाँ पे थाउजेंड रुपी की है और मैं अभी सिर्फ ऑन द स्पॉट एंट्री लेने वाला, तो ऑन द स्पॉट एंट्री के साथ में मैं क्या वहाँ पे अचीव कर सकता था। अगर रिटेस्ट आता तो रिटेस्ट में अगर मैं एंट्री कर रहा हूँ यानी डाउन पिरामिडिंग कर रहा हूँ तो मैं क्या रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अचीव कर लेता। तो ये सारी चीज़ें आप अभी धन पे कर सकते हो थ्रू दिस पर्टिकुलर फीचर. ये नया फीचर है जो धन ने अभी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया हुआ है, रिप्ले। अब आते हैं हम धन के फीचर में। सो बेसिकली अब मुझे क्या करना है, मुझे ऑप्शन चेन में वो पर्टिकुलर ऑप्शन में चूज़ कर लेता हूँ जिस पे मुझे टेस्टिंग करनी है। ये मैंने ऑप्शन चूज़ कर लिया। अब मैं आपको एक्सप्लेनेशन एक मिनट पे देता हूँ, क्योंकि मैंने वीडियो भी जब लाइव ट्रेडिंग का बनाया था उस पर भी एक्सप्लेनेशन जो था एक मिनट के ही ऊपर था। तो ये वो पर्टिकुलर जोन है जहाँ पे मेरी एंट्री हो गई थी। तो अब मेरे लिए क्या है ना, मेरे लिए एसएल और मेरा एंट्री जोन, ये वो जोन है, ठीक है, तकरीबन दस बजे। अब टेस्टिंग एनवायरनमेंट में मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली वही ऑप्शन सिलेक्ट कर रहा हूँ और मैं जाके एक मिनट के चार्ट पे यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक किया, अब 958 हो रहा है। अब जहाँ मुझे लग रहा है कि अब मेरी यहाँ पे एंट्री आने वाली है, तो जनरली मैं दो लॉट के साथ में काम करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दो लॉट बाय कर रहा हूँ, ठीक है। अब हम यहाँ से रिप्ले स्टार्ट कर देते हैं। अब देखो जहाँ पे अपनी एंट्री हो गई है, हमें ये पता है कि मेरी एंट्री क्या थी। जैसे मैंने आपको बताया, आपको ये पता है कि आपका एसएल जोन क्या लगने वाला है। अब यहाँ पे आप different different way of entries जो मैंने आपको बताई थी कि उसी जोन में और रिट्रेस आता है तो आप एक लॉट ऐड कर देते हो, या फिर कंटिन्यूएशन में एक लॉट ऐड करते हो, या ऑन द स्पॉट एंट्री करते हो, तब जाके आपका पीएनएल आप देखो किस तरीके से होता है। यानी बेसिकली आप यहाँ पे लाइव मार्केट में ही जो टिक आ रहे थे उसके सामने आप देख सकते हो, अच्छा मैं यहाँ पे जैसे एक बढ़िया प्रॉफिट अब मुझे यहाँ पे आ रहा है, मैं यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ और मैं एक क्वांटिटी यहाँ पे पार्ट बुकिंग करो, यानी दो में से एक क्वांटिटी यहाँ पे सेल कर रहा हूँ। देखो आपकी एक क्वांटिटी सेल हो गई, यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपकी एक क्वांटिटी सेल करने के बाद में मार्केट अब थोड़ा साइडवेज चल रहा है। आपको लग रहा है कि नहीं भाई स्पीड बहुत कम है, आप स्पीड को थोड़ा फास्ट कर दो। और आपको लग रहा है अब जब मार्केट रिटेस्ट कर रहा है तब निकालना है और क्वांटिटी ऐड करनी है, बेसिकली अब मार्केट ऊपर चला गया, यहाँ पे मुझे कुछ प्रॉफिट बुक करना है, तो वहाँ पे आप आपकी दूसरी क्वांटिटी जो है ये एग्जिट कर सकते हो। ठीक है, इस तरीके से आपका एक कंप्लीट ट्रेड यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। ठीक है, और जैसे ही आप आपका ट्रेड ख़त्म कर दोगे वहाँ पे आपको आपका नेट पीएनएल दिख रहा है, यानी टेस्ट करने के टाइम पे आपको पता चलेगा कि मैं एक टाइप की एंट्री लेने के बाद में मेरा पीएनएल कैसे बन रहा है। तो आप आपके सेटअप वैलिडेट कर सकते हो, उसको बाय रिप्ले फॉर्मेट में देख सकते हो। और इससे भी बढ़िया जो जनरली ट्रेडिंग व्यू में सिर्फ रिप्ले दिखता था, यहाँ पे आपके ऑप्शंस के चार्ट में भी आप ये देख पाते हो कि ऑप्शंस में उस पर्टिकुलर टाइम पे अगर मैं एंट्री कर लेता तो मेरा रियल पीएनएल क्या बनता with respect to my risk management. ठीक है ना, है ना बढ़िया फीचर। तो ये हो गया आपका रिपोर्ट, और आपको ये भी समझ में आएगा, देखो मेरा एक एंट्री, दूसरा एग्जिट और एंट्री के साथ में ट्रेलिंग कैसे हुआ था। ठीक है, ये पर्टिकुलर फीचर आपको डेफिनेटली टेस्टिंग एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और देखो दोस्तों, ये तो हो गई टेस्टिंग की बात, क्योंकि जो भी पेपर पे रहता है ना जनरली हमें उसमें अच्छा रिजल्ट आता है, लेकिन जब हम लाइव मार्केट में आते हैं ना तब वहाँ पे कैसे ट्रेड करना है, क्या चीज़ें देखनी है, ठीक है, इसको हम स्टेप बाय स्टेप इंप्रूव करते जाएंगे। तो बहुत सारे टॉपिक्स है यहाँ से आगे मैं एक्सक्लूसिव वीडियो सीरीज में कवर करने वाला हूँ, तो मेक श्योर करो अभी तक आप TCI STUDY CIRCLE का पार्ट नहीं हो तो उसका पार्ट बन जाओ और इस तरीके के फीचर्स जो है इसका मैक्सिमम बेनिफिट ले लो। ठीक है, तो अगर आप धन में अकाउंट ओपन करवाते हो आपको ये फीचर मिल जाएगा, हमारे referral link के थ्रू करते हो तो आपको एक्सक्लूसिव वीडियो सीरीज भी मिल जाएगी।
सो आई होप इस पर्टिकुलर वीडियो से आपको बहुत सारी इंसाइट्स मिली होगी, लर्निंग मिली होगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो डेफिनेटली उसको लाइक करो और TRADING CAFE INDIA को फॉलो करना मत भूलना।